The Ranveer show clips में आपका स्वागत है, जहां आप झट-झट से बहुत कुछ सीख सकते हो।
अब video में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं Saturn को। One of the most powerful, one of the most dangerous planet and one of the most simple planet also, Shani. Shani is money, ठीक है। आज तक इस दुनिया में जो भी रईस हुआ है, अमीर हुआ है, बिना Shani की कृपा के हो ही नहीं सकता। Saturn ही पैसा देता है, दौलत देता है, वेल्थ देता है। बहुत ह्यूज वेल्थ की जब बात होगी तो Saturn का नाम आएगा ही आएगा। बट Shani की सिंपल फिलॉसफी है कि मैं आपके चार्ट में जहां बैठूंगा उस चीज़ का रोना रोओगे आप, और उस चीज़ का अगर डिसिप्लिन बना ले गए या उस चीज़ को एक्सेप्ट कर ले गए, then you are happy. यही मेरा चैलेंज है आपके लिए। Saturn सीधे कहता है, अमीर बनना चाहते हो, बहुत पैसा चाहिए तुम्हें, है औकात तुम्हारी, आ जाओ फिर मैदान में। ये Saturn की कोर फिलॉसफी है कि Saturn hard work करा रहा है आपसे, मेहनत चाहता है वो आपसे। Saturn सिंपल कहता है, यार तुम्हें कुछ भी चाहिए, तुम उसके हकदार हो, तुम्हें लगता है तुम हकदार, अच्छा लगता है तुम्हें, आ जाओ फिर मैदान में, देखते हैं। इसीलिए जब Shani की Sade Sati चलती है ना, तब आप देखोगे कि उस टाइम पीरियड में लोग बहुत ज़्यादा या तो हर्डल फेस करते हैं या बहुत ज़्यादा अमीर बन जाते हैं। Shani की Sade Sati में आ, जैसे आजकल कैप्रिकॉन, एक्वेरियस और पाइसेस पे चल रही है, तो ये टाइम पीरियड में ये तीनों राशियां या तो बड़ी परेशान होंगी या तो बड़े नोट छाप रहे होंगे, डिपेंडिंग अपॉन कि Saturn चार्ट में अच्छा है या बुरा है। जैसे कुछ हाउसेस बुरे माने जाते हैं, जैसे थर्ड, सिक्स्थ, एट्थ और इलेवेंथ हाउस बैड हाउसेज है, क्योंकि थर्ड बहुत हार्डवर्क करवा रहा है, सिक्स्थ आपको बीमारियां दे रहा है, एट्थ आपको सडन इवेंट्स दे रहा है, सडन लॉस दे रहा है, और इलेवेंथ तो आपको डिज़ायरों में फंसा के रखा हुआ है। अब जब यहाँ पे Saturn बैठा हो, Sade Sati आ गई, तो सोचो क्या होगा, डिले होंगे। Saturn is also planet of delay, obstacles. इसीलिए आप देखोगे कि जो लोग भी आठ, सत्रह, छब्बीस को बॉर्न होते हैं, यूजुअली लाइफ में बहुत डिले होता है इनको, बहुत धीरे धीरे चलते हैं, काम भी बड़े धीरे धीरे बन रहे होते हैं, because ये Saturn का नेचर ही ऐसा है। Saturn सन का एक पूरा चक्कर 29 ईयर्स में करता है, जो काम पृथ्वी 365 दिनों में करती है। तो it is that slow. तो जब इसका इफेक्ट आपका स्टार्ट होता है Sade Sati या महादशा में, then you you face little bit slowness in your life. But जब भी Saturn का टाइम आपकी लाइफ में आएगा, चेंज जरूर होगा। Shani आते ही दिमाग पे असर करता है और कहता है कि क्या कर रहे हो यार, ये सब बदलो, ये सब, इस सबसे कुछ नहीं होगा। जैसे ही Shani की Sade Sati आएगी ना, लोगों को जॉब बदलने का मन करता है, प्रोफेशन बदलने का मन करता है, बिजनेस शुरू करने का मन करता है। और यही वो पॉइंट है जब Shani कहता है कि आप बदल गए, अब आप जिस भी नई जॉब में जाओगे, जिस भी बिजनेस में जाओगे, बहुत स्ट्रगल होगा। आप कहोगे यार पहले वाला काम ज़्यादा अच्छा था, फालतू में मैं इस नौकरी में आ गया।
लेकिन अगर आप वहाँ पर पेशेंस बना के चले, आपने वो सारे डिले, वो सारे ऑब्स्टिकल फेस कर लिए Saturn के, तो वही जॉब अब आपको मनी देगा, रिवॉर्ड देगा, अपॉर्चुनिटीज़ देगा। ये जितने Shani की Sade Sati वाले टाइम पीरियड में यूजुअली ये इस साढ़े सात साल में दो से तीन बार जॉब चेंज करते हैं, प्रोफेशन चेंज करते हैं, बिजनेस करते हैं, कुछ नया करते हैं। आठ नंबर स्लोनेस का नंबर है, बट आठ number is also number of wealth and authority. तो अब Shani भले ही उनतीस साल ले रहा है, पर वो घूम के कभी ना कभी वापस ज़रूर आता है। इसीलिए यूजुअली आठ मूलांक वालों को या Shani के टाइम पीरियड में लोगों को सफलता मिलती है, पर लेट मिलती है। लेकिन जब मिलती है तो लोग कहते हैं सफलता हो तो ऐसी हो वरना ना हो। हमारे प्राइम मिनिस्टर नंबर एट के हैं, इनसे पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे वो भी नंबर एट के थे। सो, इस तरह से Saturn वर्क करता है। अब जैसे Saturn let's suppose first house में बैठा है, तो वो रोना रुलाएगा आपको किस चीज़ का, सारे काम डिले हो रहे हैं, शादी देर से हो रही है, जॉब देर से लग रही है, एजुकेशन में डिले हो गया, कुछ भी काम करने जाता हूँ औरों का एक महीने में हो जाता है, मेरा तीन महीने लगता है। Saturn फर्स्ट हाउस का ये कर्स है और आपको इस चीज़ को एक्सेप्ट करना है, भाग के छोड़ नहीं देना है काम कि यार मैं करूंगा ही नहीं, अदरवाइज Saturn का फिर आप बैड इफेक्ट ही देखते रहोगे, वो मल्टीप्लाई होता जाएगा। Saturn in second house, second house आपकी ईटिंग हैबिट है, तो सेकंड हाउस का Saturn जो लिए बैठे हैं उनकी ईटिंग हैबिट्स गड़बड़ हो जाएगी। वो कभी भी खा रहे हैं, कुछ भी खा रहे हैं, everything they are eating, any time they are eating. अब ये Saturn का कर्स है सेकंड हाउस में। अगर आप इसको ही ठीक कर लो तो यही Saturn सेकंड हाउस में बैठ के मनी देगा, पैसा देगा। तो इस तरह से हम प्लैनेट्स को समझ के अपनी हरकतों को अगर बदल लें तो चीज़ें बेटर हो जाती हैं। जैसे Saturn अगर आपके बैठ जाए सेवन्थ हाउस में तो ये शादी बहुत देर से कराता है। यूजुअली थर्टी पार हो जाते हो आप, थर्टी टू के हो जाते हो, शादी हो नहीं रही होती है। और अगर हो गई तो आपके स्पाउस से झगड़े खूब होंगे आपके, क्योंकि मैरिज में बैठा है, रोना किसका रोगे आप? शादी का। चाहे या तो हो नहीं रही इसलिए रोना रो रहे हो, या हो गई इसलिए रोना रो रहे हो। अब यहाँ पर इस दर्द से निकलने के लिए इसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि यार मेरा स्पाउस जैसा भी है मेरा है, ठीक है, मुझे ज़्यादा परेशान नहीं करना। Saturn बैठा है आपके प्रोफेशन के हाउस में, टेंथ हाउस में। टेंथ हाउस का Saturn, यहाँ पर आपका जो काम करने का तरीका है वो कैसा हो जाएगा? You are a slow moving person. आप धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ को चेक करके काम करते हो, सारे डॉक्यूमेंट्स चेक करोगे, एवरीथिंग you check, तो you work like a Saturn. आप धीरे धीरे इस तरह से काम करने लग जाते हो। Saturn अब आपके बैठ जाए ट्वेल्थ हाउस में। अब ट्वेल्थ हाउस फॉरेन सेटलमेंट का है, तो ये विदेश जाने नहीं देगा आपको। खूब परेशानी है, खूब डिले, खूब ऑब्स्टिकल्स आपको आएंगे ट्वेल्थ हाउस Saturn में। लेकिन एक बार अगर आप चले गए तो ये लौटने भी नहीं देगा। वहाँ पे इतनी अपॉर्चुनिटीज़ दे देगा, वहाँ पे इस तरह की लाइफ बना देगा आपकी, आप कहोगे क्या वापस जाऊँ। जब जब सोचोगे वापस जाऊँ तब तब कुछ कुछ हो जाएगा कि आप वहीं पर रुक जाओगे, वहीं स्टे करने लगोगे।
Saturn फोर्थ हाउस में अगर बैठे तो Saturn फोर्थ हाउस मदर का हाउस है, मदर को हड्डियों से रिलेटेड दर्द दे देगा, क्योंकि Saturn आपकी हड्डियां हैं। आप मदर को स्टमक से रिलेटेड पेन दे देगा। ओके, तो ये Saturn फोर्थ हाउस में ये काम कर सकता है। अब Saturn फिफ्थ हाउस में बैठ जाए, जैसे इस चार्ट में जहाँ बारह लिखा है वो फिफ्थ हाउस है। Fifth house is child, children. तो ये क्या होगा, बेबी होने में डिले, तो आपको फिर आईवीएफ के थ्रू जाना पड़ेगा। और मान लीजिए आप आईवीएफ के थ्रू चले गए या नेचुरल आपका रिप्रोडक्शन हो रहा है, तो भी ये एंड में क्या कहेगा कि अब तो डॉक्टर आके बोलेंगे सी सेक्शन होगा, सर्जरी होगी, बिकॉज Saturn जहाँ है वहाँ की चीज़ों का रोना आपको रोना पड़ेगा।
आपके बच्चों के चार्ट्स की वजह से आपका चार्ट अफेक्ट हो सकता है?
भतीजे की चार्ज की वजह से चाचा को अफेक्ट होता है, नाना की वजह से नाती को होता है। तो there is a concept in astrology which we called interlinked destiny, जिसमें एक दूसरों की destiny इंटरलिंक्ड है। फॉर एग्जाम्पल, आपकी शादी होती है, आपकी वाइफ की दो हज़ार करोड़ की लॉटरी लगती है, मज़ा आप उठाओगे? बिल्कुल उठाओगे। वही वाइफ अगर बीमार हो जाती तो दुख भी आप उठाओगे, जबकि आपके चार्ट में ऐसा कुछ नहीं था। तो destiny इंटरलिंक्ड है।
आ,
ओके, तो ये होता है और इस चीज़ को ज़्यादा एक्सप्लोर किया गया है लाल किताब में। लाल किताब एक सब्जेक्ट है, जैसे astrology एक सब्जेक्ट है, वैसे इसी की एक ब्रांच है लाल किताब, उसमें इंटरलिंक्ड डेस्टिनीज के बारे में खूब बात की गई है। नेक्स्ट Planet बात करते हैं चंद्रमा की। ओ my god, this is a very fantastic planet. और मैं कहूँगा कि मून, या फिर अगर आप किसी भी मंथ की सेकेंड को, इलेवेंथ को, ट्वेंटियथ को या फिर ट्वेंटी नाइन्थ को बॉर्न हुए हैं, देन ऑल्सो मून.
एक मिनट, सॉरी, थोड़ा सा रिवाइंड। आपने कहा कि Shani की प्लेसमेंट अच्छी है। अगर Shani की अच्छी प्लेसमेंट होती है उसका मतलब क्या होता है?
Okay okay जैसे हम Sade Sati की बात कर रहे थे, उसमें मैंने कहा ना या तो ये बहुत पैसा देगा आपको उस टाइम पीरियड में, या तो ये बड़ा परेशान करेगा। अब जैसे Shani अच्छी हाउस में बैठा है, अच्छी हाउस है, second house is a good house, fifth house is also a good house, ninth house अच्छा हाउस है। जब Shani यहाँ बैठ जाता है तो उस टाइम पीरियड में आपको पैसों से रिलेटेड चीज़ों को अपॉर्चुनिटीज़ देगा। Now it's your job to accept that opportunity, now it's your job to do the hard work. Hard work के बिना Shani कुछ नहीं देने वाले। अगर आप सोच रहे हो ना वो ऊपर से आगे कुछ आ जाएगा, बरस जाएगा, नो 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 नो, वो Saturn का जॉब ही नहीं है, वो Shani का जॉब ही नहीं है। सो, बाकी के Planet भले थोड़ा रहम कर सकते हैं, पर Shani रहम नहीं करता, ठीक है, वो आर या पार की रहे। इसलिए आप देखोगे यूजुअली लोग Shani की Sade Sati के टाइम पीरियड से बाहर निकलते हैं ना, बहुत हम्बल हो जाते हैं, बहुत विनम्र हो जाते हैं। जितने लोग भी सेखड़ी मारते हैं ना, यार हम तो बहुत हैं, बहुत पैसा है। एक बड़ी वेब सीरीज आई थी कि जब जेब में हो मनी तो Shani क्या करेगा, है ना। Shani ने क्या किया उस वेब सीरीज के एंड में आपको पता चला। तो Saturn आपको बहुत राजा होना भिखारी बना के छोड़ देगा आपको, वो ऐसा काम कर सकता है। ओके, और एक भिखारी को राजा भी Saturn ही बना सकता है। जस्ट एक चीज़ करनी है, वो हाउस जिस भी हाउस में बैठा है उस हाउस से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है, जस्ट एक्सेप्ट इट और उस चीज़ को लेकर डिसिप्लिन बना लो। जैसे हमने सेकंड हाउस में बात करी कि खाने को लेकर एक डिसिप्लिन बना लो, फर्स्ट हाउस में अपनी फिटनेस को लेकर, अपने दिखावे को लेकर एक डिसिप्लिन बना लो, वो Saturn वहीं ठीक हो जाएगा। आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और hard work आपको करना है, मेहनत आपको करनी है, ठीक है। तो ये Saturn है।
फोर्थ हाउस किसका?
मदर, ओके, मदर है, आपका फैमिली इन्वायरमेंट है, तो जैसे फोर्थ हाउस में Saturn बैठा है तो मदर को हड्डियों की प्रॉब्लम, पेट की, स्टमक की problem, there is a good possibility कि वो हो जाएगी, आर्थराइटिस हो जाएगा, कमर में दर्द हो जाएगा, कुछ भी हो जाएगा।
सिर्फ मदर।
और आपके फैमिली इन्वायरमेंट में आपको रोना रोना पड़ेगा, या तो आप उनसे दूर रह रहे हो, ठीक है, या फिर वहाँ पे झगड़े खूब हो रहे हैं, भाई बहनों में खूब झगड़े हो रहे हैं, ठीक है। एक्सेप्ट इट और try to make calm in it. उनको बहुत पीसफुली समझाने की कोशिश करिए, आप वहाँ लड़ने मत लग जाइए, ओके। अगर आप ये चीज़ कर रहे हैं then your Saturn automatically beneficial बन जाएगा, ऑटोमेटिकली बेनिफिक बन जाएगा।
हम्म। मतलब जो ऊपर वाले ने आपके लिए एग्जाम, परीक्षा प्लान करके रखी है, उसे पहचानो और उसे पास करो। ये पता चलता है Saturn के प्लेसमेंट से।
यस।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।